Hello everyone, welcome to my YouTube channel Manoj Singh Prayagraj. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश rte admission 2024 के बारे में, जिसका फॉर्म इस पिछले महीने जो है कंप्लीट हो चुके हैं और आपका लॉटरी रिजल्ट यहां पे फाइनली आना बच्चे के एडमिशन के लिए। उससे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि कहीं आपके बच्चे का फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं हो गया, क्योंकि यहाँ पे स्टेटस जो निकल के आ रहा है उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट हो चुके हैं। मेरे इतने बताने के बावजूद भी आप लोगों ने बहुत सी गलतियां कर दी है। तो घर बैठे आप फ़ोन से देख पाएंगे स्टेटस, मैं आपको दिखाने वाला हूं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप, और उस पर क्या दिक्कत आ रही है, क्या मेंशन हो के आ रहा है उसमें, ठीक है, रेड कलर से मेंशन होगा। अगर वो आपको समझ में नहीं आ रहा कि आपका बच्चे का किस कारण से रिजेक्ट हुआ या क्या मेंशन है, तो आप इंस्टाग्राम पे ज्वाइन करके मुझे स्क्रीनशॉट शेयर करेंगे तो मैं बता दूंगा कि ये क्या कारण है, वो सही हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो चलिए फटाफट पहले मैं आपको दिखाता हूं कि आपको देखना कैसे है। ऑल यूपी किसी भी ज़िले के रहने वाले हों, सिर्फ यही स्टेप है जिसको फॉलो करते हुए आपको देखना है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपने बच्चे का फॉर्म स्टेटस देखने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने फ़ोन पे गूगल ओपन करना है। उसके बाद टाइप करना RTE 25, ठीक है, ये मैंने ऐसे टाइप कर दिया, देखिए सेम यही टाइप करना, बस इसी से ओपन हो जाएगा। फिर सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे सर्च वाले ऑप्शन क्लिक करेंगे नीचे आएंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं RTE UP, इस वाले ऑप्शन पे हमको क्या करना दोस्तों, क्लिक कर देना है। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं दोस्तों। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की, वो हमारे सामने ओपन हो जाएगी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश सरकार, ठीक है। और क्या करना है हमको, नीचे की तरफ आना, ऐसे ड्रैग करना है और ड्रैग करना है। तो यहाँ पे देखिए अभी तक लॉटरी रिजल्ट आपका नहीं आया है, ठीक है। इसके लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, हो सकता आज या तो कल ये जारी हो गया। सीट अलॉटमेंट नहीं आया, जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तब तक नहीं। अगर हम इस पर क्लिक करके आपको एक बार दिखाएं तो देखिए क्या लिख के आ रहा है, process will be open shortly, ठीक है। बहुत जल्दी दोस्तों ये आपका जो है ओपन होने वाला है। बैक आ जाएंगे हम दोबारा से, ठीक है। हम देखने वाले हैं कि हमारे बच्चे का जो फॉर्म है वो सही है कि नहीं। तो सीधा क्या करना दोस्तों, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको न्यू वाला ऑप्शन नज़र आ रहा है, न्यू, तो इस पे स्टूडेंट एप्लीकेशन स्टेटस लिखा है, इसी पे दोस्तों हमको क्या करना है, क्लिक कर देना है। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन स्टेटस, ठीक है। सबसे पहले आपको यहाँ से अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, इस पर क्लिक करेंगे। जिस भी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं वो डिस्ट्रिक्ट यहाँ से दोस्तों आपको सेलेक्ट करना है। चलिए मैं सबसे पहले एक बच्चे का दिखा देता हूँ, प्रयागराज से उन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था। तो देखिए कोई दिक्कत आ रही है, उन्होंने हमसे संपर्क किया तो हम देख के आपको बता रहे हैं। ये देखिए प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना। चलिए फटाफट यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर हम फिलअप कर देते हैं। दोस्तों फाइनली यहाँ पे हमने उनका रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर दिया, सिक्योरिटी रीजन की वजह से हाइड है। अब ये कैप्चा जो आपको नजर आ रहा है सैंतीस तीन सौ पचपन, वो नीचे फिल कर देना। चलिए फटाफट फिल कर देते हैं, सैंतीस, ठीक है, तीन सौ पचपन, ये फिल कर दिया हमने। अभी नीचे आप देख पा रहे हैं सर्च का ऑप्शन आपको नजर आ रहा है, इस वाले ऑप्शन पे हमको क्या करना है दोस्तों, क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह से बच्चे का जो डिटेल है वो ओपन हो जाएगा। ध्यान से आप देख पा रहे हैं, मैं थोड़ा सा ड्रैग करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए सीधा लिख के आ रहा है application is pending at BO, अभी इनका जो एप्लीकेशन है वो पेंडिंग है, यानी कि बीओ ने रिचेक नहीं किया या क्या कारण है यहाँ पे उन्होंने मेंशन नहीं किया, बस इन्होंने लिख दिया कि भाई पेंडिंग है अभी बीईओ के पास, तो इंतज़ार कर लेते हैं। तो यहाँ पे अभी क्या है, वेट करना पड़ेगा एक सौ दो दिन हो सकता है। ये जो है देखिए यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, स्कूल नॉट वेरीफाइड, यानी कि दोस्तों ये किड्स एकेडमी रीवा रोड है, वो यहाँ पे दोस्तों स्टेटस में लिख के आ रहा है कि स्कूल जो है वेरीफाइड नहीं है। अब देखिए यहाँ पे स्कूल वेरीफाइड नहीं तो इसमें क्या गलती, पेरेंट्स की गलती है या स्कूल की गलती है, ये प्रशासन को ध्यान देना चाहिए। अभी फिर भी एक से दो दिन वेट कर लेते हैं जब तक इनका फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाता। चलिए एक और मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके अलावा बैक चलते हैं, ठीक है, होम पेज पे आ जाते हैं, इस पर होम पे क्लिक करके ये देखिए इस तरह से बैक आ जाएंगे, ठीक है। फिर से नीचे आना है, फिर से यहाँ पे स्टूडेंट एप्लीकेशन वाले पे क्लिक करना है। दूसरा भी मैं एक दिखा देता हूँ, एक कैंडिडेट हमारे जो है भदोही के रहने वाले, उन्होंने मुझे इंस्टा पे मैसेज किया, भेजा। चलिए इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे भदोही ऑप्शन ले लेते हैं, ठीक है, भदोही आपका ऑप्शन यहाँ से ले लेते हैं। जो नहीं देख पा रहे वो मुझे इंस्टा पे शेयर कर देंगे रजिस्ट्रेशन नंबर और डिस्ट्रिक्ट, तो मैं उनको बता दूंगा। फिर यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना, चलिए उनका भी मैं रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ फिल कर देता हूँ। फाइनली दोस्तों यहाँ पे हमने उनका रजिस्ट्रेशन नंबर फिल कर दिया, सिक्योरिटी रीजन की वजह से हाइड है। ये कैप्चा यहाँ पे डालना उनतालीस, ठीक है, पाँच सौ इक्कीस, तो चलिए यहाँ पे डाल दे तो उनतालीस पाँच सौ इक्कीस, ठीक है। उसके बाद नीचे आना, यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। जैसे दोस्तों हम क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह से जो डिटेल है वो मेंशन होके आ गई है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, application rejected by BO long distance. आप ध्यान से देखिए, लॉन्ग डिस्टेंस इनको बता दिया गया बीओ के द्वारा कि आपके जो घर से स्कूल की दूरी है वो ज़्यादा है और इसकी वजह से दोस्तों यहाँ पे जो है वो फॉर्म इनका रिजेक्ट कर दिया गया। अब इनका स्कूल से घर की दूरी कितनी है अब इनको ये पता होगी, ठीक है। अब हमें तो कंफर्म नहीं है। देखिए यहाँ पे स्कूल भी मेंशन किया गया था इनके द्वारा, ठीक है, कि हमको इस पे लेना है, दयावंती, ठीक है, पुंज मॉडल स्कूल, ये आपका इंग्लिश मीडियम स्कूल था, तो वहाँ पे ये लेना चाह रहे थे, तो इस कारण से इसको रिजेक्ट कर दिया गया। तो इसी तरह बहुत से जो है फॉर्म ऐसे हैं जो रिजेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये कारण बहुत ज़्यादा जानना ज़रूरी है कि फॉर्म आपका स्टेटस सही है या नहीं है, या रिजेक्ट है तो किस कारण से रिजेक्ट है। देखिए ये रेड कलर से दोस्तों आपके उसमें मेंशन होगा। तो आप जिस भी ज़िले से देख रहे हैं आप कमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत प्रॉब्लम है। अगर आपका फॉर्म सही है तब भी आपको कमेंट करके बताना है कि जी हाँ हमारा सही है। और आपका जो लॉटरी रिजल्ट है दोस्तों, ठीक है, एडमिशन के लिए, वो आपका बहुत जल्द या तो आज और या तो कल तक जारी हो जाएगा। और उसके बाद की प्रक्रिया क्या होने वाली है वो भी मैं आपको बताऊंगा। रिजल्ट आपको देखना कैसे है, रिजल्ट का जो है लिस्ट कैसे डाउनलोड करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जो है रिजल्ट आ जाने दीजिए। कोई दिक्कत प्रॉब्लम है किसी भी प्रकार की तो आप मुझसे कमेंट करके दोस्तों पूछ सकते हैं। और अगर आपको जानना है कि आप ये नहीं देख पा रहे तो आपको बच्चे का रजिस्ट्रेशन नंबर और डिस्ट्रिक्ट हमारे इंस्टाग्राम पे शेयर करना है। फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, स्क्रीनशॉट हमें शेयर करना है, पूछना है तो आप हमसे जानकारी जो है घर बैठे ले सकते हैं, कोई दिक्कत प्रॉब्लम नहीं दोस्तों, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों बैक होम। अब मैं बताऊंगा कि आपको रिजल्ट और लिस्ट वगैरह आपको कैसे देखना है। जैसे रिजल्ट आएगा दोस्तों, लॉटरी रिजल्ट वाले पे क्लिक करेंगे, सीट अलॉटमेंट वाले पे यहाँ पे भी आपको क्लिक करना है और यहाँ से डाउनलोड कर, सीट अलॉटमेंट वाले जो है आपका यहाँ से डाउनलोड होगा और इसी की प्रति लेके जो है आपको सारे डॉक्यूमेंट वगैरह जो भी आपने लगाए हैं लेके स्कूल पहुँचना है, ठीक है। और स्कूल वाले आपका एडमिशन लेते हैं। कोई दिक्कत प्रॉब्लम है किसी भी प्रकार की तो आप B S A, B O, ठीक है, आप बी आर सी में कहीं भी संपर्क कर सकते हैं, कोई दिक्कत प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से ये रही आपका जो है इसका रिजल्ट का अपडेट, और उम्मीद है कि आज शाम तक में जारी हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब दोस्तों इस वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें rte admission से रिलेटेड, ठीक है। और दूसरी सेकेंड राउंड की जो आपकी एडमिशन है, सेकेंड राउंड वाले जो आपके एडमिशन है वो कब से शुरू होंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। जिसका फर्स्ट वाले लिस्ट में नहीं हो रहा है, मैं आपको बता दूं, अगर उसका नहीं हो रहा तो उसको इनकम सर्टिफिकेट नया लगाना पड़ेगा, पुराना वाला काम नहीं करेगा तो वो दोबारा भी फॉर्म को भर पाएगा। अभी सेकेंड राउंड भी शुरू होगा, वैकेंट रह जाती है सीट, ठीक है। तो आपको परेशान नहीं होना है। अगर आपका फर्स्ट लॉटरी रिजल्ट में नहीं होता है तो आपको कुछ भी नहीं करना, सेकंड वाले में डालना और सेकंड वाले के लिए नया इनकम जो है आप बनवा लीजिएगा, ठीक है। यही एक जो है जुगाड़ है जिससे काम हो सकता है। चलिए मिलते हैं किसी और इसी तरह के नए वीडियो पे। जय हिंद, जय भारत।